आज की वीडियो में हम ऐसी मेडिसीन के बारे में बात करने वाले हैं जो कि आज कल लगबग हर घर में यूज की जाती है और ये मेडिसीन शोप पे भी आपको आसानी से मिल जाती है इस वीडियो में हम आपको ये भी पताएंगे कि ये दिन में कितनी बार ली जा सकती है और इसका आपको कितना dose लेना चाहिए तो हम बात कर रहे हैं कॉमबिफलेम मेडिसीन के बारे में देखे, कॉमबिफलेम जो है वो दो मेडिसीन का कॉमबिनेशन होता है सबसे पहले ibuprofen and paracetamol जो की pain killer होती है ibuprofen लगबग इसमें 400 mg होती है और paracetamol लगबग 325 mg होती है तो चलिए अब बात करते हैं इसके use के बारे में इसका use जाज़तर body pain में किया जाता है जैसे muscle pain, joint pain, headache यानि सरदर्द में दातों के दर्द में और inflammation में भी इसका use कहाता है या तक कि periods के time दर्द होने वाले समय में भी इसका use किया जाता है और भी कए सारे condition में इसका use किया जाता है अब हम बात करते हैं इसके dose के बारे में यानि ये medicine आपको कितने dose में लेनी चाहिए मतलब इसका कितना डोज आपको लेना चाहिए हमें ये जानना बहुत ही जरूरी होता है देखिए खाना खाने के बाद आप इसकी एक टैबलेट को ले सकते हैं और इसकी दूसरी टैबलेट लगबग आपको 6-7 घंटे के गैब के बाद ही लेनी चाहिए ना कि आप एक से दो टैबलेट एक साथ ना ले ताकि आपकी बादी में कोई भी हार्मफुल इफेक्ट ना हो वैसे तो आपको ये मेडिसीन डॉक्टर की सला से ही लेनी चाहिए लेकिन अगर आप इसका यूस खुच से ही कर रहे हैं तो लगबग आपको इसका यूस तीन दिन धकी करना चाहिए ताकि इसके कोई साइड इफेक्ट आपकी बाडी में ना आए जैसे कि वॉमेटिंग, नौजिया, डाइरिया, इस्टमक पेन तो ये सबी इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं जो की प्रॉपर डोज ना लेने की वज़ा से आपके शरीर में आ सकते हैं तो कुल मिलाकर ये मेडिसीन आपको डॉक्टर की सला से ही लेनी चाहिए तो दोस्तो ऐसे ही नौलिजिबल वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो